हेलो दोस्तों, आईआरबी इंफ्रा के बारे में वीडियो में बात करेंगे, जहां पर कंपनी ने स्टॉक स्प्लिट की घोषणा की है और उनका जो फेस वैल्यू है 10 का भी है, वो फेस वैल्यू 1 का हो जाएगा। तो इसको हम समझते हैं। देखिए, आप एनएसई की वेबसाइट में यहां देख सकते हैं, आईआरबी इंफ्रा को मैंने यहां पर ओपन किया हुआ है और कंपनी का अभी आप देखेंगे जो फेस वैल्यू वाला जो पार्ट है वो अभी आप देखेंगे 10 का फेस वैल्यू है। तो ये जो 10 की फेस वैल्यू है ये 1 की हो जाएगी। तो इसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा? तो जैसे ये जो शेयर प्राइस है ये बहुत मैसिवली ये शेयर प्राइस कम हो जाएगा। अब देखिए, जिस दिन एक्स डेट होगी उस दिन ये एडजस्टमेंट होगा। तो हमको अभी नहीं पता है कि एक्स डेट के दिन क्या प्राइस रहेगा, लेकिन कुछ हाइपोथेटिकल एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। समझ लीजिए एक्स डेट से एक दिन पहले कुछ 350 में फॉर एग्जांपल आईआरबी का प्राइस है, तो अगले मतलब एक्स डेट के दिन ये 35 रुपए में ओपन होगा। सिमिलरली सोच लीजिए 300 रुपए का प्राइस है तो ये 30 रुपए में ओपन होगा। तो एक मैसिव एक जो स्टॉक का फॉल आपको देखने को मिलेगा, लेकिन शेयर जो है वो गिरेगा, लेकिन साथ-साथ आपको एक्स्ट्रा शेयर भी मिलेंगे। तो यही एक इंपैक्ट है वो होने वाला है, जहां पर फेस वैल्यू का चेंजेस होने वाला है। तो ये जो पूरी जो प्रक्रिया है ये फरवरी 28 या उससे पहले हो जाएगी। जो भी अभी फिलहाल जो रेगुलेटरी और शेयर होल्डर्स अप्रूवल बाकी है वो अप्रूवल्स आएंगे, फिर एक्स डेट रिकॉर्ड डेट आ जाएगी और वो सब हम आपको अर्ली financial AZadi में बता भी देंगे दोस्तों। तो यहां पर ध्यान में वही रखना है कि एक्स डेट से पहले के दिन थोड़ा प्राइस ज्यादा रहेगा, लेकिन एक्स डेट के दिन अचानक से प्राइस गिरेगा। अब ये कंपनी क्यों ऐसा कर रही है? क्योंकि कंपनी जो आईआरबी इंफ्रा है उन्होंने 25 साल पूरे किए हैं अपने इनकॉर्पोरेशन के और अपनी लिस्टिंग के भी वो 15 साल पूरे कर रही है। और साथ साथ देखिए, जब भी शेयर प्राइस बहुत ज्यादा होता है तो कंपनी का कहना है कि जो स्मॉल शेयर होल्डर्स हैं वो पार्टिसिपेट नहीं कर पाते हैं कंपनी की ग्रोथ जर्नी में, थोड़ा उनको लगता है कि शेयर प्राइस ज्यादा है। तो कंपनी ने यह भी कहा है कि जो स्मॉल शेयर होल्डर्स हैं, छोटे निवेशक जो छोटा जो पैसा जो इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो उनको भी यहां पर इंटरेस्ट आ सकता है। तो ये कुछ कारण है जिसकी वजह से कंपनी ये जो स्टॉक स्प्लिट है वो करने जा रही है। लेकिन एक चीज आपको ध्यान में रखनी है कि इसमें कोई भी फंडामेंटल चेंज नहीं हो रहे हैं। फंडामेंटल चेंज का मतलब अचानक से जो है जो जो प्रॉफिट्स हैं वो बढ़ना या सेल्स बढ़ना या बड़े ऑर्डर बुक्स मिलना, वो कुछ नहीं हो रहा है। यहां सिर्फ शेयर प्राइस कम होगा और आपको एक्स्ट्रा शेयर मिलेंगे, तो नेट नेट सब बराबर ही रखने, रहने वाला है। वो चीज आपको ध्यान में रखना है कि कोई भी यहां पर फंडामेंटल रेशियोज यहां चेंज नहीं होंगे दोस्तों। अब हम बिजनेस को डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों जो बिगिनर्स हैं उनके लिए लाइव क्लास और क्यू एंड ए मैं ले रहा हूं नेक्स्ट वीक में।
जो हमारा ऐप है अर्ली financial AZadi का, वहाँ पर तो जो ऐप की लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप चाहें तो live class में आ सकते हैं और वहाँ पर बहुत सारे मटेरियल्स भी ऑलरेडी अपलोडेड है, उनको भी आप देख सकते हैं। अब आईआरबी का मार्केट कैप 20,000 करोड़ के आसपास में, मतलब एक मिड कैप की कंपनी आप इसको मान सकते हैं। 320 के आसपास का शेयर प्राइस है जो हमने देखा, पी रेशियो 27.7 है, ठीक है। अब जो कंपनी का जो बिजनेस है वो क्या है, कंपनी हाईवे है, फिर ईपीसी के बड़े-बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, वो वहां पर जो है रोड्स बनाने के वो काम करती है। तो यहां पर आरओसी और आरओई आपको बहुत ज्यादा देखने को नहीं मिलेगा। फिर डेट बहुत ज्यादा है, 1.28 है, बट नेचर ऑफ बिजनेस ही यहाँ पर डेट का यहाँ पर है, क्योंकि एक बड़ा अगर रोड बनाना है उनको, जैसे यहाँ गंगा एक्सप्रेसवे में उनका काम चल रहा है तो रोड बनाना है तो उनको फिर डेट लेना ही पड़ेगा, बिजनेस का नेचर ही है। 5 साल में सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ नेगेटिव रहा है और ये चीज देखने की रहेगी कि अगले कुछ क्वार्टर्स में या साल में ये जो नंबर्स हैं वो रिवर्स हो रहे हैं कि नहीं, चेंज हो रहे हैं कि नहीं, तो वो हमको देखना है। खैर इस वीडियो में हम लोग बहुत ज़्यादा फंडामेंटल्स में बात नहीं करेंगे। फिर अभी आप लेटेस्ट का जो रिजल्ट अगर आप देखेंगे तो उन्होंने 1438 करोड़ की उन्होंने जो इनकम है, जो रेवेन्यू है वो किया हुआ है और टोटल प्रॉफिट उन्होंने 85 करोड़ का किया हुआ है। अगर आप क्वार्टर वन में देखेंगे तो ज़्यादा प्रॉफिट था, तब 363 करोड़ का प्रॉफिट था। ओवरऑल 6 महीनों की अगर आप बात करेंगे तो 2021 मतलब अप्रैल से सितंबर 2021 में 114 करोड़ का प्रॉफिट था और इस बार 448 करोड़ का प्रॉफिट है। उस समय में बिजनेस इंपैक्ट भी हुआ था क्योंकि लॉकडाउन्स थे और बहुत सारे डिस्टर्बेंस सब जगह में थे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट नंबर्स हैं। तो company EPC highway development toll connection collection का काम करती है। डेट इक्विटी रेशियो हमेशा चेक करना है, बहुत ज़्यादा डेट इक्विटी रेशियो हो तो रेटिंग्स को आप चेक करिए और उस हिसाब से जो रिस्क वाला जो पार्ट है उसको जरूर देखिए। देखिए हाईवे का बिजनेस है, यहाँ पर डेट रहेगा ही। अभी जब भी इंफ्रा कंपनी को आप स्टडी करें तो ऑर्डर बुक जरूर देखिए। 20,000 करोड़ की ऑर्डर बुक बहुत ज़्यादा अच्छी खासी माना जा सकती है, लेकिन अगर कोई ट्रिगर है तो वो क्वार्टर थ्री में ऑर्डर बुक का ही रहेगा, जहां पर इन्वेस्टर्स को देखना है कि ऑर्डर बुक किस हिसाब से बढ़ रही है। अगर बढ़ती रहे तो एक पॉजिटिव चीज है। फिर जो कैश फ्लोज है वो डिपेंड करते हैं ट्रैफिक ग्रोथ कैसा है, क्योंकि अगर उनके हाईवेज है, हाईवेज में जितना ज़्यादा ट्रैफिक होगा उतना को टोल कलेक्शन होगा, तो ये सब चीज़ों को देखना है। बट फिलहाल वीडियो का उद्देश्य था मोस्टली आपको जो स्टॉक स्प्लिट की जो न्यूज़ है उससे आपको मैं आपको बताना और इन्फॉर्म करना। धन्यवाद आपके टाइम के लिए, मुझे उम्मीद आपको वैल्यू मिली होगी।